तो दोस्तों HDFC bank में यहाँ पे पिन सेट करने के लिए डेबिट कार्ड का आपको सबसे पहले एप्लीकेशन ओपन करना है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर देनी है। पासवर्ड एंटर कर दिया है, लॉगिन करता हूँ यहाँ पे। थोड़ा सा समय लगेगा लॉगिन में, तो वेट करते हैं। दोस्तों लॉगिन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरीके का बेसिक इंटरफेस आपको आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाएगा। ऊपर आप अकाउंट टाइप चेक कर सकते हो, आपका बैलेंस चेक कर सकते हो, व्यू ऑल का ऑप्शन है या फिर यहाँ पे एरो का ऑप्शन है जिसका मैं जो है आगे उपयोग बताऊंगा। बाकी और भी चीज़ें इस पेज के ऊपर आप चेकआउट कर सकते हो। अब हमें करना है डेबिट कार्ड का पिन चेंज या फिर पिन सेट करना है दोस्तों। तो यहाँ पे ये जो एरो है इसे हमें टैप करना है। दोस्तों जैसे ही आप टैप करोगे आप आ जाओगे सेविंग्स अकाउंट के पेज के ऊपर। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर आपको विजिबल है, बैलेंस यहाँ पे विजिबल है और अकाउंट डिटेल्स चेक करने के लिए आपको इस टैब के ऊपर टैप करना है। तो जैसे ही आप टैप करते हो आप देख सकते हो बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे पता चलती है। आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप और डिटेल्स चेकआउट कर सकते हो, जैसे कि क्या आपका IFSC code है, ब्रांच कौन सा है, क्या है, यहाँ पे कौन सा डेबिट कार्ड आप यूज़ कर रहे हो आप देख सकते हो। और डेबिट कार्ड की डिटेल्स आपको चेक करना है तो व्यू कार्ड डिटेल्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब पिन जो है यहाँ पे आपको सेट करना है तो भी आपको इसी ऑप्शन के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। तो व्यू कार्ड डिटेल्स के ऊपर क्लिक कीजिए। नेक्स्ट पेज पे दोस्तों आप जब आओगे तो सबसे पहले आपको आपका डेबिट कार्ड का थोड़ा बहुत डिटेल यहाँ पे पता चलेगा। सेट पिन का ऑप्शन डायरेक्टली यहाँ पे मिलता है। ब्लॉक करना अगर आप चाहते हो तो ब्लॉक भी कर सकते हो। यहाँ पे शो मोर ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो कार्ड होल्डर का नेम क्या है, कार्ड स्टेटस क्या है, कार्ड टाइप कौन सा है और रिवॉर्ड्स पॉइंट जो है वो कितने हैं और लिमिट जो है कस्टमाइज करनी है नहीं करनी, इन इन सारी चीज़ों का जो है ऑप्शन आपको यहाँ पे विजिबल होता है। अब पिन जो सेट करना है तो ऑब्वियसली आप सेट पिन के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पे, तो सेट पिन के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया है। नेक्स्ट पेज पे दोस्तों यहाँ पे आपको आपका पिन एंटर करना है, पिन को री एंटर करना है, टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है और कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको सबसे पहले please verify your mobile number and OTP will be send here to confirm the pin change. तो मोबाइल नंबर आपको कंफर्म करना है। अगर मोबाइल नंबर कंफर्म नहीं है, जैसे कि ये जो है यही मेरा नंबर है तो इसलिए टिक मार्क है। बट अगर यहाँ पे मोबाइल नंबर को आप देख सकते हो, जैसे ही मैंने डी सिलेक्ट किया तो दूसरा ऑप्शन आ गया। रीज़न यहाँ पे आपको आता है कि रीज़न आपको क्यों चेंज करना है, फॉरगॉट पिन है, पिन नॉट रिसीव है, क्या है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे पता चलती है। बैक चले जाता हूँ एक बार फिर से, सेट पिन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे मोबाइल नंबर मेरा सेम है तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं करूँगा, यहाँ पे सिर्फ नया पिन एंटर करूँगा, उसे री एंटर करूँगा और कंफर्म कर दूंगा। दोस्तों पिन मैंने एंटर कर दिया है, टर्म्स एंड कंडीशंस को जो है मैंने एक्सेप्ट किया है और सिंपली करेंगे यहाँ पे कंफर्म के ऊपर क्लिक। नेक्स्ट पेज पे दोस्तों आपको ऑप्शन आता है कि वेरीफाई कीजिए, आपको एक ओटीपी आएगा आपके नंबर के ऊपर, नंबर आप देख सकते हो यहाँ पे, तो वेरीफाई करना है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं।
ओटीपी जो आएगा दोस्तों वो आपको एंटर करना है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे डिटेक्ट हो चुका है। सिंपली कंटिन्यू करेंगे और आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे ओटीपी फाइनल सबमिट करने के बाद you have successfully set your debit card pin, your old pin is deactivated with immediate effect. तो जो ओल्ड पिन था मेरा वो यहाँ पे जा चुका है और नया पिन जो अभी मैंने सेट किया है वो अभी से मैं यूज़ कर सकता हूँ तुरंत। आपको सिंपली यहाँ पे डन के ऊपर क्लिक करना है और ये प्रोसेस जो है दोस्तों ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है यहाँ पे। तो दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स है। आपको अगर आपका पिन याद नहीं है, आप अगर पिन भूल भी चुके हो तो भी दोस्तों आपको यही ऑप्शन सिलेक्ट करना है और आगे जाके आपको जैसे मैंने प्रोसीजर बताई है वही प्रोसीजर आप कर सकते हो। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके कुछ सवाल हो तो कमेंट सेक्शन भी मेंशन कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।